गाज़िपूर के दुल्हपूर में कपड़े की दुकान में लगी आग 20 लाग का समान जलकर हुआ खाग। खबर गाज़िपूर से है जहां गाज़िपूर में दुल्हपूर थानाशित्र के दुल्हपूर निवासी प्रमोद मदेशिया का पूत्र रोज की तरह मंगलवार की राद भी तकरीबन 8 बजे बाजार से कपड़े की दुकान बंद कर दुकान से करीब 500 मीटर की दूरी पर इसी दोरान तकरीबन 9 बजे अग्यात करणों से दुकान में आग लग गई जानकारी मिलने पर आसपास के लोगों ने दुकानदार को पूरे घटना के जानकारी दी आनन फानन में दुकानदार भी मौके पर पहुँच गया आग के विकराल रूप को देख लोग फायर बि इसमें रामविला स्यादो, सुनील गुपता, धन्नु एहमद, मोनु गुपता आग बुझाने वाली लोगों में शामिल रहे। रात में तक्रीबन साड़े दस बजे फायर ब्रिगेट के गाड़ी भी मौके पर पहुची, फायर कर्मियों ने मौके पर पहुचकर आग को पूरी तरीके से बुझा दिया, पिल्डित ने बताया कि आग की घटना में लगभग 20 लाक रुपय का सामान चलकर खाक हो गया है। कि अब टिया, खाय झाओ टूरी तरीके से बटना में लगभग 20 लाकि टूरीके से बटना में आग है, पायर है क्ड़ एल गुझा जब का सब्रहत है।